हेलो बच्चों, मैं Shashank आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Shashank Study Circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट है class 10 की K.c Sinha की एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर 46 से 50 तक का solution हम करेंगे। सो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ये जो है लास्ट वीडियो है हमारे इस चैप्टर का, क्योंकि इसके बाद ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका एपी स्टार्ट हो जाएगा, यानी अरिथमेटिक प्रोग्रेशन यानी समांतर श्रेणी आपका शुरू हो जाएगा। तो उसकी वीडियो हमारे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए क्वेश्चन में 46 कहता है कि ऊँटों के एक समूह का एक चौथाई भाग जंगल में दिखाई दिया, मतलब कुछ ऊँट जो है जंगल में दिखाई दिए, उसमें से, उसमें से समूह में शामिल कुछ ऊँटों की संख्या के वर्गमूल का दुगना समूह पहाड़ों पर चला गया। यानी कहता है कि कुछ जो ऊँट हैं जो थे कुल ऊँट के वर्गमूल का दुगना, ठीक है, यानी पहले तो दुगना, उसके बाद उसका वर्गमूल, और क्या कहता है वो पहाड़ पर चल गए तथा कुछ ऊँट जंगल में चले गए। तथा कहता है कि शेष जो 15 ऊँट थे एक नदी के किनारे दिखाई दिए, ठीक है। तो बताइए उस समूह में कितने ऊँट हैं। चलिए तो बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको हम बनाने की कोशिश करते हैं। तो लिखेंगे कि माना समूह में ऊँटों की कुल संख्या, माना समूह में ऊँटों की कुल संख्या की कुल संख्या बराबर x। हमको पता नहीं कितने ऊँट हैं तो इसको मान लेंगे x मान लेंगे। अब प्रश्न से, प्रश्न से कहता है जंगल में, जंगल में, ठीक है, जंगल में, अब क्या है जंगल, कुछ ऊँट तो क्या है जंगल में चले गए थे ना, तो लिखेंगे कि जंगल में, जंगल में दिखाई दिए, जंगल में दिखाई दिए ऊँटों की संख्या। तो जंगल में कितने ऊँट दिखाई दिए थे? कुल ऊँट का चौथाई भाग यानी एक्स बटा चार भाग जो है वो क्या थे, जंगल में दिखाई दिए। अब उसके बाद कहता है कि कुछ जो ऊँट है वो पहाड़ों पर गए थे, कितना, दुगने, यानी कुल संख्या के दुगने का वर्गमूल। तो हम लिखेंगे पहाड़ों पर, पहाड़ों पर दिखाई दिए, पहाड़ों पर दिखाई दिए ऊँटों की संख्या, बराबर दुगने था लेकिन कुल संख्या का वर्गमूल यानी टू रूट एक्स, ठीक है। अशेष कितने ऊँट बच गए थे जो नदी किनारे, वो पंद्रह थे। तो यानी कह सकते हैं हम कि कुल ऊँट की जो संख्या थी वो इस प्रकार थी। पहला तो जंगल में दिखाई दिए, कुछ ऊँट पहाड़ पर चल गए, अशेष जो पंद्रह बच गए, तब मिला के क्या है एक्स की संख्या हमको क्या है प्राप्त होती है, ठीक है। अब चलिए, अब इसकी सहायता से हमको क्या है ऊँटों की क्या है पूरी संख्या निकालनी है। चलिए तो अब क्या करेंगे, एक्स को इधर इस इन दोनों को इधर लेके चले जाते हैं क्योंकि इसमें रूट वाला है तो रूट वाले को उधर ही छोड़ देते हैं। तो x माइनस एक्स बटा चार हो जाएगा, पंद्रह भी इधर आएगा तो माइनस में उधर बच जाएगा दो रूट एक्स, ठीक है। चलिए इतना हो गया। अब देखिए क्या करते हैं, इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम हो जाएगा चार, तो हो जाएगा चार एक्स माइनस एक्स माइनस साठ बराबर दो रूट एक्स, ठीक है। चार में से गया थ्री एक्स माइनस साठ बराबर चार उधर जाएगा गुना होगा तो चार दूनी आठ है रूट एक्स। अब देखिए, अब हमको इसको सबसे पहले रूट को हटाना पड़ेगा। तो रूट को हटाने के लिए हमको क्या है कि दोनों तरफ वर्गमूल कर देते हैं, ठीक है, इन्हें वर्ग कर देते हैं। लिखेंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं तो हो जाएगा थ्री एक्स माइनस साठ का होल स्क्वायर बराबर आठ रूट एक्स का होल स्क्वायर। चलिए तो देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर है तो हो जाएगा तीन तिया यानी तीन का एक्स का whole square minus two into three x into साठ प्लस साठ का होल स्क्वायर बराबर आठ अठी चौंसठ एक्स बराबर देखिए तीन तिया नौ एक्स स्क्वायर माइनस छतिया अठारह, अठारह उन्नीस छत्तीस यानी तीन सौ साठ एक्स प्लस छत्तीस सौ। अब देखिए चौंसठ एक्स इधर ही लेके चले आते हैं, माइनस चौंसठ एक्स बराबर जीरो, ठीक है। इतना समझ में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर माइनस, देखिए इन दोनों जुड़ जाएगा तो हो जाएगा चार सौ चौबीस एक्स प्लस छत्तीस सौ, ठीक है। अब चलिए शुरू लास्ट गुना कीजिएगा आएगा तीन सौ चौबीस पे डबल जीरो। इसको अगर आप तोड़िएगा तो देखिए तीन सौ चौबीस और सौ, तीन सौ चौबीस प्लस सौ, चार सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस गुना सौ, तीन सौ चौबीस सौ हो जाएगा, यानी बत्तीस हज़ार चार सौ, तो हो जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर माइनस तीन सौ चौबीस एक्स माइनस हंड्रेड एक्स प्लस छत्तीस सौ बराबर जीरो, क्योंकि समीकरण के दूसरी तरफ कुछ नहीं होता तो जीरो तो होता ही है। नाइन एक्स कॉमन निकालेंगे तो बचेगा एक्स माइनस छत्तीस, यहाँ हो जाएगा हंड्रेड यदि कॉमन निकालें तो एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो, इधर हो जाएगा नाइन एक्स माइनस हंड्रेड, इधर हो जाएगा एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो। जीरो के बराबर यदि हम दोनों को करते हैं बराबर जीरो, इधर एक्स माइनस छत्तीस बराबर जीरो, तो एक्स बराबर तो छत्तीस आ जाएगा। आ इधर देखते हैं तो एक्स बराबर जाएगा सौ बटा नौ, मतलब दशमलव में, तो हमको क्या क्या ऊँट की संख्या दशमलव में होगी? नहीं, तो ऊँट की संख्या तो धनात्मक होगी। तो लिखेंगे क्या है कि ऊँटों की संख्या, ऊँटों की संख्या क्या होगी? धनात्मक और पूर्णांक होगी, धनात्मक पूर्णांक होगी, ठीक है। इसीलिए x बराबर छत्तीस, तो इसीलिए ऊँटों की कुल संख्या, ऊँटों की कुल संख्या बराबर x जिसको माने हैं तो उसका मान कितना, छत्तीस हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर छियालीस का आंसर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस कहता है कि पर्यटकों का एक दल है, ठीक है, जिसमें कुल बारह सौ बारह सौ रुपया होटल का कमरा, बारह सौ रुपया में होटल का कमरा लिया है। तीन सदस्य दे, कुछ पैसे देने में असमर्थ थे, इसके फलस्वरूप क्या हुआ, प्रत्येक जो दूसरे सदस्य है उसको बीस रुपया अधिक देना पड़ा। तो दल में कुल कितने पर्यटक हैं, तो चलिए लिखेंगे। माना दल में, माना दल में पर्यटकों की संख्या, माना दल में पर्यटकों की जो संख्या है वो एक से प्रश्न से, यदि बारह सौ रुपया दाम पड़ा था तो सबको एक रुपया देना पड़ता, क्योंकि क्या है, पर्यटकों की संख्या एक से। लेकिन हुआ क्या कि उसमें से तीन जो व्यक्ति थे देने में असमर्थ थे, तो बारह सौ बटा एक्स, क्योंकि तीन तो घट जाएगा ना, क्योंकि तीन तो नहीं देगा। तो कहता है कि जब ऐसा हुआ तो सबको बीस रुपया अधिक देना पड़ा, तो इन दोनों को घटा देंगे। चलिए तो बन जाएगा अब x minus three into x, तो हो जाएगा बारह सौ एक्स माइनस बारह सौ इंटू एक्स माइनस तीन बराबर बीस, हो जाएगा बारह सौ एक्स माइनस बारह सौ एक्स प्लस छत्तीस सौ बराबर, ये सब चला जाएगा उधर, तो हो जाएगा बीस एक्स स्क्वायर माइनस साठ एक्स हो जाएगा, नहीं टूटेगा तो। चलिए बीस मल्टीप्लाई, ये दोनों तो ख़त्म, तो ये उधर चला जाएगा, तो बीस एक्स स्क्वायर माइनस साठ एक्स माइनस छत्तीस सौ बराबर जीरो। चलिए बीस कॉमन लेते हैं तो हो जाएगा x square minus three x minus एक सौ अस्सी बराबर जीरो। चलिए जीरो बीस उधर जाएगा जीरो के तरफ, तब तो वो कट जाएगा, क्योंकि क्या है कि जीरो बटा बीस तो ख़त्म हो जाएगा, तो हो जाएगा x square minus three x minus एक सौ अस्सी बराबर जीरो। देखिए शुरू लास्ट गुना के एक सौ अस्सी, इसको ऐसा तोड़ना है कि जोड़े घटाएं तो तीन आया, गुना करें तो एक सौ अस्सी आया, तो उपाय है एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस बारह एक्स माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो। चलिए एक्स कॉमन लेते हैं तो एक्स माइनस पंद्रह आया तो हो जाएगा, एक्स कॉमन लीजिएगा, सॉरी बारह कॉमन लेते हैं, प्लस बारह कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस पंद्रह बराबर जीरो। तो यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस बारह, यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो, सॉरी एक्स माइनस पंद्रह है ना, चलिए तो जीरो के बराबर कितना जाएगा, एक्स माइनस बारह, एक्स बराबर माइनस बारह, एक्स बराबर पंद्रह। तो यहाँ लिखेंगे कि पर्यटकों की संख्या, पर्यटकों की संख्या क्या होगी, धनात्मक होगी। क्या होगी, धनात्मक होगी। तो इसीलिए x बराबर लेना पड़ेगा पंद्रह। तो इसीलिए पर्यटकों की संख्या क्या है, पर्यटकों की संख्या जिसको हमने माना था x बराबर पंद्रह आंसर। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का उत्तर। आई होप वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस में। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कहता है यहाँ पे कि दो पानी के नल एक साथ हौज को भरने में छः मिनट में भर, ठीक है, छः मिनट में भर सकते हैं। यदि एक नल दूसरे नल से हौज भरने में पाँच मिनट अधिक समय लेता है तो दोनों नल अलग अलग कितनी देर में हौज को भरेंगे? ठीक है, यानी इसका मतलब है कि एक जो नल होगा वो बड़ा नल होगा, यानी दूसरा जो है वो छोटा होगा। चलिए इसके लेते हैं कि माना जो है बड़े नल द्वारा, ठीक है, बड़े नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय, हौज को भरने में लगा समय, ठीक है, लगा समय बराबर मान लेते हैं एक्स मिनट, ठीक है। तो वहीं पे छोटे नल द्वारा, ठीक है, छोटे नल द्वारा हौज को भरने में लगा समय, हौज को भरने में लगा जो समय है वो कितना हो जाएगा, पाँच मिनट ज़्यादा लेता है, यानी एक्स प्लस पाँच मिनट, ठीक है। ऐसा सवाल बहुत बार एसएससी वगैरह में पूछा जाता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रश्न से कहता है क्या कि छः मिनट टोटल समय लेता है, तो अगर आपको कहे कि एक मिनट में कितना भरेगा तो क्या बताइएगा। जैसे मान लीजिए कि एक काम है जो है दो पाँच मजदूर मिलके पाँच दिन में करते हैं, तो एक दिन में कितना करेंगे उसका एक बटा पाँच भाग करेंगे, तो उसी प्रकार एक मिनट में कितना करेगा, एक बटा एक्स भरेगा, बड़ा वाला नल, छोटा वाला कितना बढ़ेगा, एक्स प्लस पाँच, यानी एक बटा एक्स प्लस पाँच। टोटल समय कितना है, छः मिनट में, तो एक, एक दिन एक मिनट में, एक मिनट में कितना भरेगा, एक बटा छः भाग भरेगा। चलिए तो हो जाएगा एक्स इंटू एक्स प्लस पाँच, ठीक है, तो हो जाएगा एक्स प्लस पाँच प्लस एक्स बराबर एक बटा छः, ठीक है, तो हो जाएगा टू एक्स प्लस पाँच, इसको उठा के उधर ले जाइए, आइए छः इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच, क्योंकि एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो इतना ही बच जाएगा, तो हो जाएगा बारह एक्स प्लस तीस बराबर एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स, ठीक है, यहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस बारह एक्स प्लस तीस बराबर जीरो, ठीक है, हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस तीस बराबर जीरो। अब देखिए सात एक्स को तोड़ना है तो दस तिया तीस, दस में से तीन गया सात, टूट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस थ्री एक्स और प्लस तीस बराबर ज़ीरो। ठीक है, यहाँ आ जाएगा इतना। सॉरी, तीस उधर जाएगा तो ये माइनस में रहेगा ना। देखिए अभी गलत हो जाता, ये माइनस में है। चलिए तो जब एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस दस प्लस तीन कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस दस बराबर जीरो। ठीक है, तो हो जाएगा एक्स प्लस तीन और एक्स माइनस दस बराबर जीरो। तो एक जीरो के बराबर करेंगे तो एक्स बराबर माइनस तीन, इधर एक्स बराबर दस, क्योंकि जो इधर माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में, जो प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। अब क्या आपने कभी सुना है कि समय ऋणात्मक होता है? नहीं, तो ये हम लिखेंगे समय जो होता है धनात्मक होता है। क्या होता है? समय धनात्मक होता है, इसीलिए हमको लेना पड़ेगा x बराबर दस। तो इसीलिए बड़े नल द्वारा लिया गया समय, बड़े नल द्वारा लिया गया समय, बड़े नल द्वारा लिया गया समय जिसको हमने माना था x, तो x का मान कितना हो जाएगा दस मिनट। वहीं पे छोटे नल द्वारा, वहीं पे जो क्या है कि छोटे नल द्वारा लिया गया समय, छोटे नल द्वारा लिया गया समय, क्योंकि उसको हमने माना था कितना एक्स प्लस पाँच में पाँच मिनट फालतू लेता था, तो दस पाँच यानी पंद्रह मिनट, तो हमारा आंसर हो गया दस मिनट और पंद्रह मिनट। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का आंसर। आई होप जो है आपको बिल्कुल अच्छे ढंग से आप समझ गए होंगे। तो चले चलते हैं क्वेश्चन नंबर इसी के उनचास में। चलिए क्वेश्चन नंबर उनचास हमने यहाँ पे लिखा है, तो कहता है कि दो नल, हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तालीस उनचास पचास बिल्कुल एक ही तरह के क्वेश्चन आए, एक ही तरीके से बनेंगे। तो यहाँ भी बिल्कुल वही चीज़ लिखना है, बड़े नल द्वारा, बड़े नल द्वारा लिया गया समय, लिया गया समय बराबर एक्स मिनट। ठीक है, अब देखिए क्यों किया, देखिए कहता दो नल, जो पानी के नल जो एक साथ हौज को भरने में इतना समय मिनट लेते हैं, यदि एक नल दूसरे नल को हौज भरने में एक मिनट अधिक यानी छोटा वाला जो है एक मिनट फालतू लेता है, तो बताइए कितने समय में दोनों मिलकर हौज को भर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे छोटे नल द्वारा लिया गया समय हो जाएगा एक्स प्लस वन मिनट, क्योंकि एक मिनट क्या है वो फालतू लेता है प्रश्न से। तो वही काम करेंगे, एक बटा एक्स प्लस एक बटा एक्स प्लस वन बराबर एक बटा दो पूर्णांक आठ बटा ग्यारह। ठीक है, चलिए तो इधर लिख लेंगे तो हो जाएगा x into x plus one, तो हो जाएगा x plus one plus x बराबर एक बटा बी तीस बटा ग्यारह। ठीक है, क्योंकि देखिए एक आदमी बाईस आठ तीस, तो हो जाएगा टू एक्स प्लस वन बटा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर ग्यारह ऊपर जाएगा तीस नीचे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो हो जाएगा साठ एक्स प्लस तीस बराबर ग्यारह एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स। चलिए इसको उधर लेके चल जाएंगे तो हो जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स माइनस साठ एक्स माइनस तीस बराबर जीरो, तो हो जाएगा ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस उनचास एक्स माइनस तीस बराबर जीरो।
अब देखिए इसको किस प्रकार तोड़ेंगे, ग्यारह गुना तीन सौ तीस, तो इसको तोड़ने पचपन में से छः गया उनचास, पचपन छः तीन सौ तीस, तो हो जाता है ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस पचपन x plus six x minus तीस बराबर जीरो। ग्यारह एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस पाँच प्लस छः कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो हो जाएगा। कितना, ग्यारह एक्स प्लस छः इधर एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, तो जीरो को बराबर कीजिएगा तो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस छः बटा ग्यारह, इधर एक्स बराबर पाँच। तो क्या समय कभी ऋणात्मक होता है? नहीं। तो हम जानते हैं समय जो है वो धनात्मक होता है। क्या होता है? धनात्मक होता है, इसीलिए हमको लेना पड़ेगा एक्स बराबर पाँच। तो लिखेंगे बड़े नल द्वारा लिया गया समय, बड़े नल द्वारा लिया गया समय जिसको हमने माना था x, तो x का मान कितना, पाँच मिनट। वहीं पे जो छोटा नल है, ठीक है, छोटे नल द्वारा लिया गया समय, छोटे नल द्वारा लिया गया समय x प्लस वन है, तो पाँच एक छः मिनट। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा कितना, पाँच मिनट और छः मिनट, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर उनचास का solution. आइए देखते हैं इसके लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास को। चलिए क्वेश्चन नंबर पचास भी बिल्कुल उसी टाइप का कहता है दो नल एक साथ एक हौज को भरने में इतना मिनट लेता है, तो एक नल यदि एक नल दूसरे नल से हौज भरने में तीन मिनट अधिक समय लेता है तो प्रत्येक नल हौज भरने में कितना समय लेंगे। तो बड़ा नल वही लिख लीजिएगा आप, बड़ा नल कितना समय लेगा, एक्स मिनट, छोटा नल कितना समय लेगा बउआ, एक्स प्लस तीन मिनट, ठीक है, अधिक समय लेगा। आप लिख लीजिएगा कि बड़े नल द्वारा लिया गया समय और छोटे नल द्वारा लिया गया समय, ठीक है। तो प्रश्न से क्योंकि ऐसा अभी आप बनाते आ रहे हैं, तो हो जाएगा एक बटा एक्स प्लस एक बटा एक्स प्लस तीन बराबर एक बटा तीन पूर्णांक एक बटा तेरह। तो चलिए हो जाएगा एक्स इंटू एक्स प्लस तीन, तो हो जाएगा एक्स प्लस तीन प्लस एक्स बराबर एक बटा चालीस बटा तेरह हो जाएगा, तो तेरह ऊपर चालीस नीचे हो जाएगा। चलिए तो हो जाएगा टू एक्स प्लस तीन बटा x square plus three x बराबर तेरह बटा चालीस। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाएगा अस्सी एक्स प्लस एक सौ बीस बराबर तेरह एक्स स्क्वायर प्लस उनचालीस एक्स, ठीक है। ये सब उधर लेके चल जाएंगे तो हो जाएगा तेरह एक्स स्क्वायर प्लस उनचालीस एक्स माइनस अस्सी एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। तो हो जाएगा तेरह एक्स स्क्वायर माइनस इकतालीस एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। चलिए इन दोनों गुना करेंगे तो पंद्रह सौ साठ, बीच वाले को ऐसा तोड़ना है कि गुना करें तो पंद्रह सौ साठ और जोड़े घटाएं तो इकतालीस आए। देखिए उपाय है इसका, तेरह एक्स स्क्वायर माइनस पैंसठ एक्स प्लस चौबीस एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर जीरो। पैंसठ गुना चौबीस पंद्रह सौ पैंसठ में से चौबीस गया इकतालीस, ठीक है। तेरह एक्स कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस पाँच, आप प्लस चौबीस कॉमन लेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस पाँच।
चलिए तो आप देखिए क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा तेरह एक्स प्लस चौबीस, ये तो हो जाएगा एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो के बराबर कीजिएगा तो एक्स बराबर माइनस चौबीस बटा तेरह आएगा, इधर एक्स बराबर पाँच आएगा। इसको कीजिएगा तो माइनस में आ रहा ना, तो क्या समय कभी ऋणात्मक होता है? नहीं होता है। देखेंगे चूँकि समय क्या होता है, समय धनात्मक होता है, ठीक है, इसीलिए x बराबर पाँच लेना पड़ेगा। इसीलिए बड़ा, बड़े नल द्वारा, बड़े नल द्वारा लिया गया समय, बड़े नल द्वारा लिया गया समय हमने माना था एक्स, तो एक्स का मान पाँच मिनट। वहीं पे छोटे नल द्वारा लिया गया समय, छोटे नल द्वारा लिया गया समय एक्स प्लस तीन था, तो हो जाएगा पाँच तीन आठ मिनट, ठीक है। तो ये था हमारा एक छियालीस से लेकर पचास तक के सभी प्रश्नों का उत्तर। तो आई होप आपको समझ में आया होगा और आपने कभी इंजॉय भी किया होगा। तो चलिए, अगर आपको किसी कोई भी वीडियो का लिंक चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं seven three six eight double nine six three eight one पे, ठीक है, यानी तिहत्तर अड़सठ निन्यानवे तिरसठ इक्यासी पे। तो इसके द्वारा क्या है कि आपको कोई भी प्रश्न है उसका solution आपको मिल जाएगा। और साथ में क्या है कि किसी वीडियो का लिंक चाहिए, वो चाहे इस सब्जेक्ट की हो, चाहे क्लास टेन के सारे सब्जेक्ट की वीडियो जो है हमारे चैनल पे आती है, तो उसकी भी लिंक आप हमें क्या है इस नंबर से मिल सकता है, या फिर डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलना।